नमस्कार दोस्तों, आज मैं फिर से आपके साथ गर्मियों की एक बहुत ही खास रेसिपी शेयर करने वाली हूँ, जिसको आप एक बार बनाकर रख लें तो पाँच छः दिन तक एंजॉय कर सकते हो फ्रिज में रखने के बाद में। और खाने में तो इसका जो स्वाद होता है वो बेहद ही टेस्टी होता है, आप इसे बनाकर देखना। और इसकी जो रेसिपी है मैंने पहले भी शेयर की है, बिल्कुल आसान वाली। तो आज मैं आपके साथ जो शेयर कर रही हूँ ये खट्टा की rabdi है। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। इस ड्रिंक का सबसे पहला स्टेप होता है दोस्तों खट्टा उठाना। तो उसके लिए हमें यहाँ पे ले लेना है दही या फिर छाछ। तो मैंने यहाँ पे छाछ का इस्तेमाल किया है। जो आप कांच के गिलास देख रहे हैं इसी से मैंने दो गिलास भरकर छाछ ली है और साथ में इसमें हम दो गिलास पानी ऐड कर लेंगे। और उसी के साथ में एक चम्मच डालेंगे यहाँ पे हम गेहूं का आटा और एक चम्मच इसमें हम डालेंगे यहाँ पे बेसन। तो इसको बोलते हैं मेसी rabdi. इसका स्वाद बेहद ही लाजवाब होता है, आप बनाकर देखना। नहीं तो आप इसे अकेले गेहूं के आटे में भी बना सकते हो, बाजरे के आटे में भी बना सकते हो और ज्वारी के आटे में भी आप इसे बना सकते हो। उसको बिल्कुल अच्छे से हमने मिक्स कर लिया है, इसमें लम्स बिल्कुल नहीं बचे हैं। ये बात खास ध्यान रखनी है, यहाँ पे लम्स एक भी नहीं बचना चाहिए। अब इसको रखेंगे हम फर्मेंट होने के लिए। तो उसके लिए हमें क्या करना है, यहाँ पे ढक्कन लगाकर इसको कम से कम छः घंटे की धूप दिखानी है। अगर आप गर्मियों में बना रहे हैं तो छः घंटे में ये तैयार हो जाएगी। अगर सर्दियों में बना रहे हैं तो आप यहाँ पे ठंडे पानी की बजाय गर्म पानी का इस्तेमाल करें। छः घंटे के बाद में जब आप इसको देखेंगे तो ये आपको कुछ इस तरह का दिखाई देगा। पूरा पानी जो है ऊपर आ जाएगा और जितना भी आटा है इसके अंदर वो इसके तले में बैठ जाएगा। तो यहाँ पे एक बात आप ध्यान रखना, इसको ज़्यादा हिलाना डुलाना नहीं है, हमें इसका पानी अलग करना है और जो आटा है वो अलग से रखना है। यहाँ पे इसका बिल्कुल अच्छे से जो खट्टा है वो उठकर तैयार हो गया है, यानी फर्मेंटेशन की जो प्रक्रिया थी इसकी बिल्कुल अच्छे से हुई है। अब इसका पूरा पानी अलग करेंगे और नीचे जो आटे वाला बैटर बच जाएगा उसको अलग से रखेंगे। तो मैंने पानी एक दूसरे बर्तन में निकाल लिया है। अब इस पानी को हम गैस पे रख देते हैं पकने के लिए। और ये आटा बचा है, ये देखिए आपको बिल्कुल चिकना सा आटा यहाँ पे मिलेगा दोस्तों। ये फर्मेंट होने के बाद में इस तरह का ही हो जाता है। तो अब इसको हम साइड में रख लेंगे और जो पानी हमने बॉईल होने के लिए रखा है ना उसको अच्छे से बॉईल आने तक हमें गर्म करके लेना है। इसी पानी के साथ में हमें इसको बनाकर तैयार करना है और पानी वगैरह इसमें बिल्कुल भी ऐड नहीं करना है, सिर्फ जिससे हम खट्टा उठाते हैं उसी पानी के साथ इसको पकाया जाता है। बॉईल आने के बाद में हमने जो आटा था इसमें डाल दिया है। दोस्तों यहाँ पे वो क्लिप जो है करप्ट हो गई थी इसलिए मैं आपको दिखा नहीं पाऊँगी। मैंने बिल्कुल धीरे धीरे से उबाल आने के बाद में इसके अंदर वो पूरा जो आटा था हमारा वो डाला है और फिर इसको हम अच्छे से बॉईल आने देंगे। यहाँ पे हमें तीन से चार बॉईल इसके अंदर ले लेने हैं, इतने में ही ये पककर तैयार हो जाती है। इसको पकने में ज़्यादा समय नहीं लगता है।
और इसमें पानी वगैरह कुछ ऐड ना करें। जब आपको लगे इस तरह का बॉईल इसमें आ गया है तो आप इसमें एक चम्मच नमक ऐड कर दें। नमक ऐड करने के बाद में इसको एक आध बॉईल तक और पकाएं और फिर आपकी rabdi है वो बनकर तैयार हो जाएगी। इसको ज़्यादा देर तक पकाना नहीं होता है, बिल्कुल सिंपल रहता है। दस मिनट में तो आपकी पूरी rabdi है वो बनकर तैयार हो जाती है। और यहाँ पे rabdi बनाते समय एक बात आप ध्यान रखें, आप छाछ और पानी की जो क्वांटिटी है अगर एक लीटर ले रहे हैं ना तो उसमें दो चम्मच से ज़्यादा आटा आप ना डालें, नहीं तो ये ज़्यादा गाढ़ी हो जाएगी और खाने में आपको बिल्कुल अच्छी नहीं लगेगी। इसको इसी तरह का बनाकर तैयार करना है। तो हमने इसको गैस से नीचे उतार लिया है, गैस का फ्लेम बंद करके। तो यहाँ पे rabdi बनकर तैयार है। अब इसको ढक्कन लगाकर छोड़ देंगे रात भर के लिए। इसको सुबह सर्व करेंगे हम। तो सुबह सर्व करने से पहले मैं आपको दिखा देती हूँ ये किस तरह की तैयार होती है। सुबह में ये हल्की सी गाढ़ी हो जाती है, देखिए इस तरीके की, और बहुत ही ज़्यादा स्मूथ एकदम ही चिकनी सी बनकर तैयार होती है और खाने में भी इसका टेस्ट है ना वो बेहद पसंद आता है। सर्व करने से पहले इसमें डालेंगे हम यहाँ पे छाछ। तो आपकी एक लीटर rabdi है तो इसके अंदर एक लीटर छाछ चली जाती है। आप इस तरीके से इसमें छाछ या दही डालकर उसको अच्छे से मिक्स कर लें। मिलाने के बाद में इसको हम सर्व करेंगे। सर्व करने के लिए इसको देसी तरीके से इस तरीके से मग में सर्व किया जाता है दोस्तों। इसमें डालेंगे थोड़ा सा काला नमक, थोड़ा सा जीरा पाउडर और थोड़ा सा आप इसके अंदर जो पुदीना पाउडर होता है वो भी ऐड कर सकते हो, लेकिन देसी तरीके से इसको प्याज के साथ में इस तरीके से सर्व किया जाता है। सभी को बेहद पसंद आता है और इसका जो स्वाद होता है हल्का सा खट्टा होता है, लेकिन गांव में ये बुजुर्गों को तो बहुत ही ज़्यादा पसंद आता है। और सच मानिए ये हेल्दी भी बहुत होता है। जो बाज़ार वाले ड्रिंक होते हैं ना केमिकल वाले, उनसे तो ये बहुत ज़्यादा हेल्दी होता है। आप बनाकर देखना, अगर आपको इसका टेस्ट पसंद आ गया ना तो सच मानिए आपको ये बेहद ही स्वादिष्ट लगने वाली है। तो आप इसे एक बार ज़रूर बनाकर ट्राई करना। और अगर आपको आज की रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक, शेयर, कमेंट और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।